बच्चन सिंग वर्से स्टेट और पंजाब क्रिमिनल लाग का एक लेंडमार्ट जज्जमेंट है इस केस में IPC के सेक्षन 302 की वेलिडिटी चैलेंज की गई थी इसके साथ साथ CRPC के सेक्षन 304 मन्स और सेक्षन 3 की वेलिडिटी भी चैलेंज की गई थी बच्चन सिंग जो की एक बार murder में conviction के बाद life imprisonment पूरा करने के बाद बाहर निकल कर दुबारा से तीन लोगों का murder करता है और उसका conviction होता है death penalty award की जाती है trial court के दुबारा high court उसको confirm करता है उसके बाद high court में appeal जाती है वो high court जो है appeal को dismiss करता है उसके बाद special leave में supreme court आता है supreme court में उसकी तरफ से ये जो argument होता है कि section 302 है IPC का जिसमें की punishment दी गई है death और life imprisonment और उसके बाद section 304 सब section 3 है जो CRPC का उसमें judgment जब लिखते हैं तो उसमें death penalty के मामले में special reason और दूसरी जो punishment है उसमें reason जो है record करने होता है इसमें उनके advocate का कहना यह होता है कि इस case में fact ऐसे नहीं है जो की special reason में fall करें इसमें constitutional bench का जो है hearing होती है पांच judges की उसमें 4s21 यह एक minorities होते हैं और 4 majority से कहते हैं कि section 302 जो है IPC का तथा section 304 सब सेक्शन 3 CRPC का वो constitutionally valid है वो यह भी कहते हैं कि जो punishment है generally murder की cases में वो कहते हैं कि life imprisonment is the rule and death penalty is exception वो यह भी कहते हैं कि death penalty है that will be given in the rarest of the rare cases विर्डले से विर्डले cases में दे जाए कि जहांपे court को लगता है special reason उसके पास है record करने के लिए कि इस वेक्ते का society में रहना सही नहीं है तो इस case को specifically इसी लिए जाना जाता है क्योंकि इस case में death penalty को constitutionally valid करार दिया था और यह इसलिए भी माना गया था क्योंकि उस समय भी दुनिया की कई देसों में death penalty को खदम किया जा रहा था और उस समय भारत के Supreme Court के judges ने majority से कहा कि यह एक deterrence के रूप में काम काता है और criminal death penalty के चलते बहुत से जो crime नहीं करते हैं इसको deterrence factor के रूप में जो है स्विकार किया गया उस case में और उसमें जो main दो बातें थी वो यही थी कि constitutionally valid है 302 में जो death penalty है और यह rarest of rare cases में दी जाती है कर दो